नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में बिहार अमीन बहाली प्रक्रिया को लेकर सारे अपडेट्स जानेंगे कि आपकी बहाली की प्रक्रिया कब से होने जा रही है और उसके लिए जो आधिकारिक विज्ञापन जारी किया जाएगा वह किस दिन आ रहा है आप लोगों के आधिकारिक विज्ञापन, और उसके बाद हम लोग ऑफिशियली क्या कुछ आप लोगों के लिए अपडेट निकल कर आ रही है वो सारे कुछ इस वीडियो में बताएंगे। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इससे आपको बिहार अमीन बहाली के सारे अपडेट आपको मिलते रहते हैं। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं क्या कुछ आप लोगों के लिए नया अपडेट है। कि बहाली के लिए जो नई स्वीकृति होंगे 2023 में जो नया विज्ञापन आएंगे उसके लिए और भी रिक्त पद है वो भी शामिल किया जाएगा। जैसे कि इससे पहले जो वैकेंसियाँ निकाली गई थी वो 10,101 पदों पर निकाला गया था और इसके बाद इसमें हम यदि बात करें तो बयासी सौ चौवालीस पोस्ट अमीन के थे, तो इसमें निश्चित रूप से बढ़ोतरी होंगे। जैसे कि प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट से कोटिवार सूची मांगा गया था कि कितने वैकेंट सीट और भी खाली है, क्योंकि ये जो निकाला गया था वह पहले के डाटा के अनुसार ये बहाली निकाला गया था। अब नया जो विज्ञापन आएंगे, जो बीसीईसी विज्ञापन जारी करेगा, तो उसमें आप लोगों को निश्चित रूप से नंबर ऑफ सीट ज़्यादा देखने को मिलेंगे और ज़्यादा देखने को मिलेंगे तो ज़्यादा अभ्यर्थियों के इसमें चांसेज मिलेंगे जॉब के। और यदि आप लोग जो चाहते हैं कि मार्क आधार पर बहाली हो तो उसके लिए आप लोगों ने केस फाइल भी किया है, तो उसका अभी तक यदि बात करें केस अपडेट को लेकर, तो जैसे कि हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताए थे और हमने पटना हाईकोर्ट का ऑफिशियली वेबसाइट पर भी चेक किए थे, तो अभी आप लोगों के फर्स्ट हेयरिंग डेट नहीं आया है, लेकिन फर्स्ट हेयरिंग डेट जल्द ही आप लोगों को देखने को मिलेंगे। पहली जो सुनवाई होंगे इस केस की, तो फर्स्ट सुनवाई आप लोगों को जल्द देखने को मिल सकते हैं। और यदि आपकी सुनवाई फर्स्ट इफेक्टिवली रहेंगे तो निश्चित रूप से आप लोगों की जो बहाली की प्रक्रिया है वो मार्क आधार पर होंगे, क्योंकि बीटीएससी में अभी भी बहुत सारे बहालियाँ मार्क आधार पर किए जा रहे हैं। जैसे कि हम यदि बात करें एएनएम का जो बीटीएससी में फॉर्म निकला है दस दस हज़ार सात सौ नौ पदों पर, तो उस ये एएनएम की भर्ती भी मार्क आधार पर है। ऐसे बीटीएससी के पास बहुत सारी वैकेंसियाँ हैं जो कि मार्क आधार पर, और ये परमानेंट वैकेंसी है, और ये आप लोगों की जो वैकेंसी है वो तो संविदा पर है। खैर छोड़िए, अब जो सरकार जैसे कि नियमावली चेंज करने जा रही है तो बीसीईसी भी अभी तक ऑफिशियली जो विज्ञापन लेकर ऑफिशियली जानकारियाँ नहीं साझा की है कि कितने सीट पर वैकेंसियाँ निकाली जाएंगी, कब से आवेदन ऑनलाइन जो आवेदक होंगे वो ऑनलाइन कर पाएंगे। तो बीसीईसी भी कुछ दिनों में हो सकता है आप लोगों के लिए विज्ञापन जारी करेंगे, और जैसे बीसीईसी की तरफ से भी कोई ऑफिशियली न्यूज़ या एलआरसी की तरफ से कोई न्यूज़ आएंगे हम निश्चित रूप से आपको बताएंगे। तो आप चैनल के साथ बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.